लेकिन इत्यास गवाह है कि इस्थाई विकास के लिए तेज विकास के लिए मूल विवस्ताओं के साथ ही आदुनिक इन्फरा बनाना भी जरूरी होता है ये है मूदी का नया हिंदुस्तान जिस हिंदुस्तान में गती है जिस हिंदुस्तान में गौरव है और जिस हिंदुस्तान के गंभीर संकल्ब है दमदार इंफ्रास्ट्रक्चर है, मजबूत अर्थ ववस्था का संबल है, सम्रध्य कनेक्टिविटी का कल्चर है सात्यों, आज हम अर्बन प्लानिंग में इज अफ लिविंग और क्वालिटी अफ लाइफ दोनों पर समान जोड़ दे रहे हैं हमारी कोशित है कि लोगों को एक जगह से दूसरी जगह जाने में बहुत ज़्यादा समय खर्च ना करना पड़े साल दोजार चौबीस के अन्त तक भारत की सड़कों का बुन्यादी नाचा अमेरिका के बराबर हो जाएगा देश के सड़क इंफ्रास्ट्रक्चर में आए आमूल चूल बदलाव की बानगी भर है ये तस्वीरें देखिए बारा फरवरी को पिये मोदी ने दिल्ली मुंबई एक्सपेसवे के पहले फेस का उत्खाटन अपने राजधर्म की उसी संकल्प के साथ किया जो सबके साहत और सबके विश्वास पर ठिका है तो बात यहीं से आगे बढ़ती है कि क्या 2024 का समर मोदी के इसी कर्म पत से सदेगा क्या मोदी का विकास पत 2024 का एजंडा बनेगा बीते साल आई Bank of America Securities इंडिया की रिपॉर्ट में नेशनल हाईवे और रेलवे लाइन की निर्मान और विस्तार के बारे में जो आखड़े दिये गए वो विकास के प्रती मोदी सरकार की प्रतिबद्धा को दर्शाते है 1950 से 2015 के बीज यानि बीते 65 साल में जितने नेशनल हाईवे और जितने रेलवे लाइन का निर्मान हुआ उससे कहीं जाद दो हजार पचीस में खत्म हो रे दशक के दौरान बन कर तयार हो जाएगे रिपोर्ट में नैशनल हाईवे और रेलवे लाइन के निर्मान से संबंदिच जोंखड़े दिये उसके मताबिग देश में साल 1950 तक 4000 किलोमेटर नैशनल हाईवे और निर्मान हुआ जो 2015 तक बढ़कर 77,000 किलोमेटर तक पहुँचा और 2025 तक 1,80,000 किलोमेटर को पार कर जाने की उमीद यानि दस सालों के दर्मियान राज मारगों की कुल लंबाई दोगुने से ज़्यादा होने का अनुमान है उत्तर प्रदेशन तो एक्सप्रेस्वे का जैसे जाल सा बिच किया यहाँ एक्सप्रेस्वे को इस तरह बनाया गया था कि किसी एमरजनसी में फाइटर जट को उतारा और लैंड कराया जासे आपको याद होगा पूर्वांचर एक्सप्रेस्वे का उधगाटन करने प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी हर्कूलिस विमान से गयत इस एक्सप्रेस्वे पर सुखोई और विराज जैसे रड़ाको विमानों ने अभ्यास किया था उत्तरप्रदेशन बुद्देलखन के साथ जलों को 296 किलोमेटर लंबे बुद्देलखन एक्सप्रेस्वे की सौगात पिये मोधी दे चुके हैं इसके अलावा डिफेंस कॉरिडोर का एक बड़ा बॉजट जिससे यूपी की तरक्की के रखतार दोगुनी हो जाएगी बल्क एयर कनेक्टिविटी देने का काम किया है एसिया का सबसे बड़ा एयरपूट जेवर एयरपूट आपके सामने है जहाजों की मेंटेनेंस और रिपेरिंग का काम भी साथ ही चलेगा रेलवे की वंदे भारत और तेजस ट्रेनों की सौगात हो या छोटे शेहरों को हवाई या तायात जोडने की योजना ट्रांस्पोर्ट के मामले में बीते एक दशक में देश में अतिहासिक काम हुआ देश में सडकूर हाईवे का जाल बिछाने के लिए बीते नौ सालों में आवंटन लगबग नौ गुना हुआ पूरे ट्रांस्पोर्ट सेक्टर का बजट देखा जाए तो सरकार ने 2014 के मुकाबले अब तक इसे 175 प्रतिशत बढ़ा दिया है यूरे पॉर्ट ताइमस्णान अभारत